एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? 4 जून 2020 तो यहाँ पे भारत के प्रधानमंत्री मिस्टर नरेंद्र मोदी और ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री मिस्टर स्कॉट मॉरिसन दोनों के ही बीच में एक जो वर्चुअल कॉन्फ्रेंस यहाँ पे आयोजित हुई, तो काफी सारे यहाँ पे एग्रीमेंट्स के बारे में बात हुई। तो यहाँ पे म्यूचुअल सपोर्ट लॉजिस्टिक एग्रीमेंट, इसके बारे में भी बात करेंगे, जो India और ऑस्ट्रेलिया के दोनों ही देशों की मिलिट्री डिफेंस के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। छह अलग-अलग यहाँ पे एग्रीमेंट्स के बारे में बात हुई, स्पेशली जो ऑस्ट्रेलिया की Mining है उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे, जो India के हिसाब से कैसे इंपॉर्टेंट होने वाली है, बहुत ये जो है इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो इसके बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो देखिए, ये India और ऑस्ट्रेलिया के international relationship point of view के हिसाब से बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है, तो इस वीडियो को एंड तक बिल्कुल देखते रहिएगा। और इससे पहले अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को अब तक Subscribe नहीं किया है तो इसको प्लीज Subscribe कर लीजिए, ताकि आने वाले ऐसे ही वीडियोस के नोटिफिकेशन इसी तरह आपको मिलते रहे। तो जैसे कि आप लोग जानते हैं, हमने रिसेंटली अपना वेबसाइट लॉन्च किया है, तो यहाँ पे आप मार्च, अप्रैल और रिसेंटली हम लोगों ने मई महीने का जो कंप्लीट महीने का जो करंट अफेयर्स का कंपाइलेशन उसको जो है अपलोड किया है, उसका पीडीएफ आप लोग बहुत ही एक कम प्राइस में डाउनलोड कर सकते हैं। और इस वीडियो के जो नोट है आपको आज शाम तक हमारे वेबसाइट में फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। दोनों ही लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पे 4 जून 2020 को India और ऑस्ट्रेलिया ने काफी सारे लैंडमार्क, लैंडमार्क एग्रीमेंट जो है इसके बारे में यहाँ पे जो है, अ, साइन किए। तो यहाँ पे मेन जो है यहाँ पे लॉजिस्टिक सपोर्ट जो है मिलिट्री के लिए ये जो इसको इंपॉर्टेंस दिया गया, जिसको हम लोग बोल सकते हैं म्यूचुअल लॉजिस्टिक सपोर्ट एग्रीमेंट, जिसके जरिए दोनों ही देशों की जो यहाँ पे अलग-अलग मिलिट्री बेस है एक दूसरे के मिलिट्री बेस को यहाँ पे यूज कर सकते हैं। तो यानी कि India की जो मिलिट्री आर्मी है या फिर नेवी है, एयरफोर्स है, ऑस्ट्रेलिया के यहाँ पे आर्मी, मिलिट्री, अ, नेवी उनके भी बेसिस को यूज कर सकते हैं। इसके बारे में एग्रीमेंट हुआ। इसके अलावा भी छह अलग-अलग जो अलग-अलग, अ, फील्ड के ऊपर भी यहाँ पे बात हुई। दोनों ही देशों के यहाँ पे जो, अ, प्रधानमंत्रियों ने ऑनलाइन यहाँ पे सबमिट किया। तो आप देख सकते हैं, अ, जो भारत के प्रधानमंत्री यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया के जो प्राइम मिनिस्टर है स्कॉट मॉरिसन के साथ यहाँ पे बातें कर रहे हैं, और, अम, एस जयशंकर जो एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर भी यहाँ पे मौजूद है। तो मेन जो है यहाँ पे छह अलग-अलग जो पैक्स है इसके बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। जो यहाँ पे साइबर एनेबल क्रिटिकल टेक्नोलॉजी इसके बारे में जो है इसके अरेंजमेंट के बारे में बात हुई। Then minerals, तो ऑस्ट्रेलिया की Mining जो है one of the finest mining in the world, काफी सारे उनकी जो यहाँ पे, अ, Mining जो है पूरी दुनिया में यहाँ पे एक्सपोर्ट होती है। India के लिए यह बहुत इंपॉर्टेंस है। दोनों ही देशों के यहाँ पे डिफेंस कॉर्पोरेशन की यहाँ पे इंप्लीमेंटेशन के लिए यहाँ पे बात हुई।
वोकेशनल एजुकेशन और ट्रेनिंग के रिलेटेड यहाँ पे बात हुई है। वाटर रिसोर्स मैनेजमेंट के बारे में दोनों ही देशों ने यहाँ पे बात की। Then governance reforms और पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड यहाँ पे बात की। और इसके अलावा भी two plus two foreign affairs dialogue जो होती है जनरली India जो है यूएसए और ऑस्ट्रेलिया के अलावा जापान के साथ करती है यहाँ पे, तो इसके बारे में भी यहाँ पे काफी बात हुई। तो ये सब भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको यहाँ पे जाननी चाहिए। तो मेन यहाँ पे जो भी पॉइंट्स डिस्कशन किए गए उसके बारे में थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं कि पूरे दुनिया में जो हो रहा है कि जो टेररिज्म हो रही है उसके बारे में यहाँ पे डिस्कशन किया गया। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के जो रिफॉर्म्स के बारे में यहाँ पर डिस्कशन किया गया। जो इंडो पैसिफिक रीजन है, यानी कि दोनों ही देश जो है ऑस्ट्रेलिया और India जो है इंडियन ओशन से शेयर करती है, काफी ज्यादा यहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन होती है इंपोर्ट एक्सपोर्ट से रिलेटेड, इसके बारे में उसके सिक्योरिटी चैलेंजेस के बारे में बात किया। और मोस्ट इंपोर्टेंटली जो कोविड नाइनटीन क्राइसिस के बारे में यहाँ पे बात किया। Then यहाँ पे एक और पॉइंट है कि इंडियन फार्म जो है अलग-अलग जो टैक्सेशन से रिलेटेड डबल टैक्सेशन देना पड़ता है ऑस्ट्रेलिया को भी और India को भी। तो India Australia double taxation avoidance agreement, इसके बारे में भी यहाँ पे बात हुई। दोनों ही देशों की यहाँ पे इकोनॉमिक कोऑपरेशन एग्रीमेंट के बारे में बात हुई। दोनों ही देशों ने यहाँ पे जो है कॉम्प्रिहेंसिव अप्रोच जो है उसके बारे में बात किया ताकि टेररिज्म को यहाँ पे रोका जा सके, और उसके लिए दोनों ही देशों ने यहाँ पे comprehensive convention on international terrorism के ऊपर भी यहाँ पे काफी सारे पॉइंट्स के ऊपर यहाँ पे बात की। तो अभी डिस्कस करते हैं थोड़ा सा ऑस्ट्रेलिया के Mining के ऊपर। तो ऑस्ट्रेलिया की जो Mining है बहुत ही सराहा जाता है पूरे दुनिया में। तो ऑस्ट्रेलिया का टोटल जीडीपी का एट परसेंट सिर्फ Mining ही कंट्रीब्यूट करती है और टोटल जितना एक्सपोर्ट होता है उनमें से सिक्सटी परसेंट जो होती है सिर्फ Mining ही होती है। पूरे दुनिया का सबसे बड़ा जो रिजर्वर है, चाहे वो ब्राउन कोल्स हो, कोल की भी अलग-अलग कैटेगरी होती है, मिनरल सैंड्स हो, यहाँ पे निकल हो, लीड, यूरेनियम, यूरेनियम जो है India को बहुत ज्यादा सप्लाई करती है ऑस्ट्रेलिया, आयरन ओर हो, जिंक हो। Then second largest reservoir है बॉक्साइट का, टेंटलम का, then, uh, third largest है जो कॉपर का है, फोर्थ लार्जेस्ट, uh, जो रिजर्वर्स है सिल्वर का। और एक चीज देखिए कि दो हज़ार बारह से लेकर दो हज़ार सत्रह तक भारत जो है ऑस्ट्रेलिया का Mining में पहले तो है नौवें नंबर पे था, uh, इन टर्म्स ऑफ जो, uh, भारत इंपोर्ट करती थी, अभी वो नौवें नंबर से पांचवें नंबर पे आ गए विद इन फाइव इयर्स। ये जो रिपोर्ट है Mining जो मिनरल काउंसिल ऑफ Australia से रिलीज की गई एक रिपोर्ट के हिसाब से। और अगर बात करेंगे दो हज़ार सत्रह में, ये थोड़ी सी पुरानी आंकड़ा है लेकिन आप फिर भी एक आइडिया लगा सकते हैं कि ऑस्ट्रेलिया से जितना भी India ने एक्सपोर्ट किया, एक्चुअली इंपोर्ट किया था India ने, ऑस्ट्रेलिया ने जितना एक्सपोर्ट किया था India को, उनमें से इकहत्तर परसेंट यानी कि जितना एक्सपोर्ट किया था उनमें से इकहत्तर परसेंट ये सिर्फ जो है Mining से रिलेटेड ही थी, जो जितना भी एक्सपोर्ट किया गया था। तो ये देखिए Mining जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट एक फैक्टर है ऑस्ट्रेलिया के लिए। दोनों ही देशों की अगर Mining के लिए पे यहाँ पे जो स्ट्रेटजिक यहाँ पे बातें अगर होने लगेगी तो दोनों ही देशों के लिए यहाँ पे अच्छा है। तो ये बहुत सारे टॉपिक्स के बारे में यहाँ पे डिस्कस किया और आने वाले टाइम में और भी अगर यहाँ पे डिटेल्स मिलती रहेगी हम लोग आपके साथ यहाँ पे शेयर करते रहेंगे। तो ये था हम लोग का कंप्लीट एनालिसिस रिगार्डिंग भारत और ऑस्ट्रेलिया के जो अलग अलग डिफेंस एग्रीमेंट, उसके अलावा भी अलग अलग सेक्टर्स के एग्रीमेंट के बारे में जो हम लोगों ने डिटेल में डिस्कस किया। तो ऐसे टॉपिक जो है आपको जितना हो सके यहाँ पे थोड़ा आउट कर लेना चाहिए, क्योंकि बहुत ही छोटी छोटी कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन यहाँ पे पूछे जा सकते हैं। नॉट ओनली सीधा इसी टॉपिक के ऊपर नहीं आ सकता है, आपको रेफरेंस भी देना पड़ सकता है। तो ऐसे टॉपिक जो है जितना हो सके आप क्लियर अगर रखेंगे बहुत ही फायदा मिलेगा आपको। तो ये था हम लोग का कंप्लीट एनालिसिस। आशा करते हैं इससे आपको बहुत कुछ चीजें सीखने को मिला होगा। और ये वीडियो अगर आप लोग को अच्छा लगा इसको प्लीज लाइक कीजिए, इसको सब्सक्राइब कीजिए और इसको शेयर कर दीजिए, क्योंकि ऐसे वीडियोस बनाने के लिए हम लोग को बहुत ज्यादा मेहनत और रिसर्च की जरूरत होती है और आप लोगों का सपोर्ट हम लोग को बहुत ज्यादा इंस्पायर करता है और भी हार्ड वर्क करने के लिए। तो आज के लिए बस इतना ही। देखते रहिए Study Rise. Take care, thank you and जय हिंद।